Hello everyone, welcome to Study Zone. इस वीडियो में मैं आपको कॉमनवेल्थ गेम्स जो ऑस्ट्रेलिया में हाल ही में हुए हैं उनसे रिलेटेड कुछ Important questions बताऊंगा जो आपको आने वाले एग्जाम्स में हेल्प करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और Study Zone को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब के साथ आप नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो अपलोड होते ही आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। साथ ही आप हमारे Study Zone Government Jobs वाले चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि उस चैनल पर हम लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की नोटिफिकेशन डालते हैं। कोई भी अगर गवर्नमेंट जॉब्स निकलती है तो हम जल्द से जल्द उस पर नोटिफिकेशन डालने की कोशिश करते हैं, इसलिए आप उस गवर्नमेंट जॉब्स वाले चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। आपका पहला क्वेश्चन है, कॉमनवेल्थ खेलों का 21वां संस्करण कहाँ आयोजित हुआ? तो इसमें आंसर होगा कॉमनवेल्थ खेल करारा स्टेडियम गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में आयोजित हुए। इसमें आपका क्वेश्चन ऐसे भी बनता है कि गोल्ड कोस्ट जहां पर कॉमनवेल्थ खेलों का आयोजन हुआ 2018 में, ये किस कंट्री में है? तो आपका आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। तो आपके ऑप्शनों में या तो गोल्ड कोस्ट हो सकता है या ऑस्ट्रेलिया हो सकता है। इसमें आपका नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि इस बार 2018 में कौन से कॉमनवेल्थ खेलों का आयोजन हुआ? तो उसमें आपका आंसर होगा 21वें कॉमनवेल्थ खेलों का आयोजन हुआ। इसमें आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि 21वें कॉमनवेल्थ खेलों का आयोजन जो कि ऑस्ट्रेलिया में हुआ 2018 का, वह किस तारीख से लेकर किस तारीख तक यानी किस डेट के बीच में हुआ? तो इसमें आपका आंसर होगा 4 अप्रैल से लेकर 15 अप्रैल तक इन खेलों का आयोजन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल 2018 में कितने देशों ने भाग लिया? तो इसमें आंसर आएगा आपका 71 देशों के 4500 से अधिक एथलीटों ने इसमें भाग लिया। इसमें आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बन सकता है कि इंडिया के कितने एथलीटों ने भाग लिया? तो इसमें आपका क्वेश्चन बनेगा राष्ट्रमंडल खेलों में 2018 में भारतीय दल के कितने एथलीटों ने भाग लिया? तो इसमें आंसर होगा 227, 227 एथलीटों ने भाग लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के खिलाड़ियों ने गोल्ड कोस्ट कॉमनवेल्थ खेलों में कितने पदक जीते? तो इसमें आंसर आएगा भारत के खिलाड़ियों ने टोटल 66 यानी 66 मेडल्स जीते और ये मेडल्स इनमें से 26 गोल्ड हैं, 20 सिल्वर और 20 ब्रॉन्ज मेडल जीते। इसमें आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि भारत की कौन सी पोजीशन रही कॉमनवेल्थ खेलों में? तो इसमें आंसर होगा भारत थर्ड पोजीशन पर रहा यानी तीसरे स्थान पर रहा। इसमें सबसे पहले स्थान पर ऑस्ट्रेलिया रहा और दूसरे स्थान पर इंग्लैंड रहा। ऑस्ट्रेलिया ने 80 स्वर्ण पदक यानी 80 गोल्ड मेडल जीते और टोटल 198 मेडल्स जीते और इंग्लैंड ने 45 स्वर्ण पदक जीते और 136 टोटल मेडल जीते हैं। और इसी के साथ फर्स्ट फर्स्ट पोजीशन पर ऑस्ट्रेलिया, सेकंड पोजीशन पर इंग्लैंड और थर्ड पोजीशन पर इंडिया रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2022 में 22वें कॉमनवेल्थ गेम्स का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसमें आंसर होगा 22वें कॉमनवेल्थ गेम्स का आयोजन बर्मिंघम में किया जाएगा और ये इंग्लैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि जो 21वें कॉमनवेल्थ गेम्स हुए उसके उद्घाटन समारोह में भारतीय दल का नेतृत्व किसने किया? तो इसमें आंसर आएगा भारतीय दल का नेतृत्व पीवी सिंधु ने किया। इन्होंने ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीता था और पीवी सिंधु बैडमिंटन के एक खिलाड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल्ड कोस्ट में हुए 21वें कॉमनवेल्थ गेम्स के समापन समारोह में भारतीय दल की ध्वजवाहक कौन रही? तो इसमें आंसर होगा समापन समारोह में भारतीय दल की ध्वजवाहक एम सी मैरीकॉम रही। अगर आपसे उद्घाटन समारोह पूछा जाए तो आपका आंसर होगा पीवी सिंधु और आपसे समापन समारोह पूछा जाए तो आपका आंसर होगा MC Mary Kom. Next question बनता है कि ऑस्ट्रेलिया ने कॉमनवेल्थ खेलों की मेजबानी कौन सी बार की थी? तो इसमें आंसर होगा पांचवी बार। इससे पहले उसने 1938 में सिडनी में कॉमनवेल्थ गेम हुए थे, उसके बाद 1962 ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में कॉमनवेल्थ गेम हुए थे, इसके बाद 1982 ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन में कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे, उसके बाद 2006 में मेलबर्न में कॉमनवेल्थ गेम हुए थे और अब 2018 में गोल्ड कोस्ट में कॉमनवेल्थ गेम हुए हैं। ये सभी गेम्स ऑस्ट्रेलिया में हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉमनवेल्थ गेम्स के इतिहास में 500 पदकों का आंकड़ा कितने देशों ने पार किया है? तो इसमें आंसर आएगा पाँच देशों ने, और ये पाँच देश है Australia, England, Canada, New Zealand और भारत। इसमें आपका क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि भारत ने कॉमनवेल्थ गेम्स में कितने मेडल्स का आंकड़ा पार कर लिया है? तो उसमें आपका आंसर आएगा 500 मेडल्स का आंकड़ा पार कर लिया है। भारत ने सबसे ज्यादा मेडल्स दिल्ली में 2010 में हुए कॉमनवेल्थ गेम्स में 101 पदक जीते थे और उसके बाद 2002 में मैनचेस्टर में 69 पदक जीते थे और उसके बाद 2018 में हुए गोल्ड कोस्ट में 66 मेडल्स जीते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉमनवेल्थ गेम्स में टेबल टेनिस के सिंगल्स में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन बन गई है? तो इसमें आंसर आएगा टेबल टेनिस के सिंगल्स में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला मनिका बत्रा बन गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रह वर्ष की उम्र में गोल्ड जीतने वाले देश के पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो इसमें आंसर आएगा पंद्रह वर्ष की उम्र में गोल्ड जीतने वाले देश के पहले खिलाड़ी अनीश भानवाल बने हैं। और अनीश भानवाल निशानेबाजी से संबंधित है। इन्होंने पुरुषों की 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल में 30 अंक हासिल किए और स्वर्ण पदक अपने नाम किया। अनीश भानवाल सबसे कम उम्र में गोल्ड जीतने वाले देश के पहले खिलाड़ी बन गए हैं। इन्होंने मनु भाकर का रिकॉर्ड तोड़ा। मनु ने इन्हीं कॉमनवेल्थ गेम्स में 16 की उम्र में गोल्ड मेडल जीतने का कारनामा किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौरव घोषाल एवं दीपिका पल्लिकल कार्तिक ने स्क्वैश मिक्स्ड डबल में कौन सा मेडल जीता है? तो इसमें आंसर आएगा सिल्वर मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2018 के कॉमनवेल्थ गेम्स में भारत ने कितने गेम्स में पदक जीते? तो इसमें आंसर आएगा 2018 के कॉमनवेल्थ गेम्स में भारत ने टोटल नाइन गेम्स में पदक जीते। और ये गेम्स है shooting, wrestling, weight lifting, boxing, table tennis, badminton, athletes, squash और पावर लिफ्टिंग। और इन गेम्स में टोटल 66 पदक यानी छियासठ मेडल्स भारत ने जीते। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में हुए कॉमनवेल्थ गेम्स में भारत ने किस गेम में सबसे ज्यादा मेडल जीते? तो इसमें आंसर आएगा भारत ने शूटिंग में सबसे ज्यादा मेडल जीते। इसमें शूटिंग में भारत ने टोटल 16 मेडल जीते, जिसमें से सात गोल्ड, चार सिल्वर और पाँच ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा ने किस प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता? तो इसमें आंसर होगा नीरज चोपड़ा ने जेवलिन थ्रो यानी भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संजीव राजपूत ने किस स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है? तो इसमें आंसर होगा संजीव राजपूत ने 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशंस में स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विनेश फोगाट ने 50 किलोग्राम वर्ग में कौन सा पदक जीता है? तो इसमें आंसर होगा विनेश फोगाट ने स्वर्ण पदक जीता है। विनेश फोगाट रेसलिंग की खिलाड़ी है और ये हरियाणा से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमित मलिक ने पुरुषों की फ्री स्टाइल कुश्ती के 125 किलोग्राम भार वर्ग में कौन सा पदक जीता है? तो इसमें आंसर होगा सुमित मलिक ने स्वर्ण पदक जीता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉक्सिंग में विकास कृष्ण यादव ने पिचहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में कौन सा पदक जीता? तो इसमें आंसर होगा विकास कृष्ण यादव ने स्वर्ण पदक जीता। या अगर आपका क्वेश्चन है विकास कृष्ण यादव किस खेल से संबंधित है, तो आपका आंसर होगा विकास कृष्ण यादव बॉक्सिंग से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉक्सिंग में 45 से 48 किलोग्राम भार वर्ग की स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो इसमें आंसर होगा बॉक्सिंग में 45 से 48 किलोग्राम भार वर्ग में एमसी मैरीकॉम ने स्वर्ण पदक जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मुक्केबाज गौरव सोलंकी ने पुरुषों की बावन किलोग्राम भार वर्ग स्पर्धा में कौन सा पदक जीता? तो इसमें आंसर आएगा गौरव सोलंकी ने स्वर्ण पदक जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के मुक्केबाज मनीष कौशिक ने पुरुषों की 60 किलोग्राम भार वर्ग स्पर्धा में फाइनल में कौन सा पदक जीता? तो इसमें आंसर आएगा मनीष कौशिक ने रजत पदक जीता यानी सिल्वर मेडल जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहलवान बजरंग पुनिया ने पुरुषों के कितने किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता? तो इसमें आंसर आएगा बजरंग पुनिया ने पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूजा डांडा ने रजत पदक और दिव्या काकरान ने कांस्य पदक किस प्रतियोगिता में जीता? तो इसमें आंसर आएगा पूजा डांडा और दिव्या काकरान दोनों रेसलिंग से संबंधित है और पूजा डांडा ने रजत पदक सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में जीता और दिव्या ने अड़सठ किलोग्राम भार वर्ग में कांस्य पदक जीता। और हरियाणा के हिसार की 24 वर्षीय पूजा का यह पहला राष्ट्रमंडल पदक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेजस्विनी सावंत ने स्वर्ण और अंजुम मोदगिल ने रजत पदक किस प्रतियोगिता में जीता? तो इसमें आंसर आएगा तेजस्विनी सावंत ने स्वर्ण और अंजुम मोदगिल ने रजत पदक 50 मीटर राइफल पोजीशन थ्री के फाइनल में जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहलवान सुशील कुमार ने पुरुषों की कितने किलोग्राम भार वर्ग स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता? तो इसमें आंसर आएगा सुशील कुमार ने चौहत्तर किलोग्राम भार वर्ग स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। सुशील ने 2010 के दिल्ली के कॉमनवेल्थ गेम्स में और 2014 के ग्लासगो के कॉमनवेल्थ गेम्स में स्वर्ण पदक जीते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बबीता फोगाट ने महिलाओं के फ्री स्टाइल तिरपन किलोग्राम स्पर्धा में कौन सा पदक जीता? तो इसमें आंसर आएगा बबीता फोगाट ने रजत पदक यानी सिल्वर मेडल जीता। इससे पहले बबीता फोगाट 2010 के कॉमनवेल्थ गेम्स में भारत के लिए सिल्वर मेडल जीत चुकी है और 2014 के ग्लासगो में हुए कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड मेडल जीत चुकी है और जो 2010 के राष्ट्रमंडल खेल हुए थे वे भारत में हुए थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के कुश्ती पहलवान राहुल अवारे ने पुरुषों की सत्तावन किलोग्राम स्पर्धा में कौन सा पदक जीता? तो इसमें आंसर आएगा राहुल अवारे ने स्वर्ण पदक जीता। Thank you guys for watching our video. Please subscribe to our channel Study Zone for preparation of upcoming exams. और सब्सक्राइब के साथ आप नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप तक पहुंच जाए। अब आप हमें Facebook लिंक पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा Facebook लिंक नीचे दिया हुआ है, आप इस पर जाकर हमें Facebook पर फॉलो कर सकते हैं ताकि हमारी वीडियोस आप तक Facebook के द्वारा भी पहुंच सके।